हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। मैं भी बहुत बढ़िया हूँ। आज की वीडियो में मैं एक नया टॉपिक शुरू करने वाली हूँ जो कि आपकी B.Sc final year में आपकी एक बुक भी रहती है, Applied zoology। तो Applied zoology में आज इस वीडियो में हम फर्स्ट चैप्टर डिस्कस करने वाले हैं और जिसका नाम है होस्ट पैरासाइट इंटरेक्शन। ठीक है, होस्ट पैरासाइट इंटरेक्शन और इसकी हम इंट्रोडक्शन देखेंगे थोड़ी सी। तो होस्ट पैरासाइट इंटरेक्शन होता क्या है, सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए। तो सबसे पहले हम डेफिनेशन देखेंगे। तो डेफिनेशन क्या होती है पैरासिटिज्म की, ये यही है कि होस्ट पैरासाइट इंटरेक्शन। ठीक है, तो इसकी जो डेफिनेशन है वो होती है it is an association of two organism of different sizes and species in which the smaller one is benefited and the larger one is harmed. मतलब कि एक ऐसी एसोसिएशन, दो ऑर्गेनिज्म की ऐसी एसोसिएशन जिसमें जो ऑर्गेनिज्म का साइज़ है वो कैसा रहता है, डिफरेंट रहता है। मतलब कि एक छोटा होगा और एक बड़ा होगा, और जो स्मॉलर साइज़ का जो ऑर्गेनिज्म या फिर जो स्पीशीज़ होती है वो क्या होगी, उसको हमेशा फ़ायदे होंगे, बेनिफिटेड रहेगी वो। और जो लार्जर वन है वो कैसी रहेगी, हाँ मतलब उसको हमेशा आ, उसके आ, मतलब हानियाँ होगी उसको, ठीक है, उसको हार्म होगा उस स्पीशीज़ को जो कि लार्जर साइज़ की होगी। अब देखो जो पैरासिटिक एसोसिएशन है इसमें जो ऑर्गेनिज्म जिसको बेनिफिट होता है, ठीक है, उसको हम पैरासाइट बोलते हैं। पैरासाइट को हमेशा क्या होता है, फ़ायदा होता है, और जो ऑर्गेनिज्म जो सफ़र करता है हार्म, ठीक है, जिसको मतलब बहुत सारी दिक्कतें आती है, ठीक है, उस उस ऑर्गेनिज्म को क्या बोलते हैं हम, होस्ट। फॉर एग्जांपल जैसे मान लो एक ह्यूमन है, उसके हेयर में लाइसिस है, ठीक है, तो लाइस यहाँ पे क्या है, पैरासाइट, इसका साइज़ भी छोटा है, ठीक है, अब वो हमारे हेयर से नरिशमेंट ले रही है, मतलब उसको फ़ायदा हो रहा है, अब हमें तो उसका हार्म हो रहा है ना। और देखो ह्यूमन ह्यूमन बीइंग जो है वो एक लार्जर स्पीशीज़ है, तो मतलब ये क्या हुआ, उसका होस्ट, और इसको इसके परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, और जो कि आपकी लाइसिस है उनको उसके क्या हो रहे हैं, फ़ायदे हो रहे हैं, ठीक है। अब अब देखो parasite get nourishment and often shelter from the host, ठीक है, नरिशमेंट तो लेते ही लेते हैं पैरासाइट, और साथ साथ क्या लेते हैं, शेल्टर, रहने के लिए जगह भी प्रोवाइड करता है कौन, होस्ट प्रोवाइड करता है किसको, पैरासाइट को। The host can live without the parasite but the parasite naturally can not survive without its host. मतलब कि जो पैरासाइट है वो होस्ट के बिना नहीं नहीं जी सकता है, ठीक है। और जो आपका होस्ट होता है, ठीक है, वो आपके पैरासाइट के बिना जी सकता है, ठीक है। अब इसके बेसिस पे आगे देखते हैं हम इसमें टाइप्स ऑफ होस्ट कि कितनी तरह के होस्ट होते हैं। इसमें सबसे पहले है इनॉक्यूलेशन के बेसिस पे, ठीक है। तो इनॉक्यूलेशन के बेसिस पे दो तरह के होस्ट होते हैं। पहला है होमोलोगस, नेक्स्ट है इसमें हेट्रोलोगस होस्ट। अब होमोलोगस होता क्या है? मतलब ऐसा ऑर्गेनिज्म विच नॉर्मली और नेचुरली हार्बर्स और parasite is known as homologous host. मतलब कि ऐसा ऑर्गेनिज्म या फिर ऐसा होस्ट जो कि जिसके अंदर क्या होता है, नेचुरली वो जो पैरासाइट है वो प्रेजेंट होगा और नेचुरली उसको वो हार्बर करेगा, ठीक है, उसको बोलते हैं होमोलोगस। और जो हिट्रो हेट्रोलोगस पैरास सॉरी हेट्रोलोगस होस्ट है, ठीक है, ऐसा एनिमल, ठीक है, जिसको आर्टिफिशियल या फिर एक्सपेरिमेंटली क्या किया जाता है, इन्फेक्टेड किया जाता है विद अ पैरासाइट, उसको बोलते हैं हेटेरोलोगस होस्ट। जैसे कि इसमें एग्जांपल भी है, जो आपका हुकवर्म होता है एनसाइलोस्टोमा, ठीक है, तो जो ह्यूमन है, मैन है, ये इसका कैसा है, नेचुरल होस्ट है, जबकि जो इसमें मंकी है, कैट हो गया, आपके डॉग हो गए, इनको आर्टिफिशियली एक्सपेरिमेंटली लैब में इन्फेक्टेड किया जाता है, ठीक है। <clears throat> तो ये क्या हो गए इसके हेटेरोलोगस होस्ट। नेक्स्ट है इसमें in addition to these various types of interaction of parasite with their host has given way to usage of wide variety of terms to designate the type of host as follows. मतलब कि जो इंटरेक्शन है पैरासाइट की उसके होस्ट के साथ, उसके बेसिस पे भी कुछ टाइप्स हैं होस्ट के। तो सबसे पहले है इसमें प्राइमरी होस्ट, फिर नेक्स्ट वन रहेगा सेकेंडरी, फिर नेक्स्ट है इसमें पैराटॉनिक होस्ट। तो जो प्राइमरी होस्ट है ये होता क्या है? प्राइमरी होस्ट वो होस्ट होते हैं जिसमें कि जो आपका जो पैरासाइट है, पैरासाइट की जो सेक्सुअल लाइफ साइकिल है वो किस होस्ट के अंदर गुजरेगी या फिर किस किस होस्ट के अंदर वो अपनी सेक्सुअल जो फेज़ है लाइफ की उसको परफॉर्म करेगा, वो होता है आपका प्राइमरी होस्ट, ठीक है। और इस प्राइमरी होस्ट को डेफिनेटिव होस्ट भी कहा जाता है। तो नेक्स्ट है इसमें सेकेंडरी होस्ट। जो आपका सेकेंडरी होस्ट है, ऐसा होस्ट जिसके अंदर पैरासाइट अपनी asexual phase of life cycle perform करता है, ठीक है, और साथ साथ इसकी लार्वल स्टेजेस भी उसी होस्ट के अंदर आती है, तो उस होस्ट को क्या बोलते हैं, सेकेंडरी होस्ट, ठीक है। तो जो सेकेंडरी होस्ट होता है उसको हम इंटरमीडिएट होस्ट भी बोलते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट है इसमें आपका पैराटॉनिक होस्ट। पैराटॉनिक होस्ट होता क्या है? पैराटॉनिक होस्ट को आ, हम कैरियर या फिर ट्रांसपोर्ट होस्ट भी बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? क्योंकि जो ये पैराटॉनिक होस्ट होता है ये एक ऐसा ऑर्गेनिज्म या फिर ऐसा होस्ट होता है जिसमें कि जो पैरासाइट है वो क्या होता है, रिमेन्स बायबल, मतलब उसके अंदर आ, होता तो है पर उस होस्ट को वो कोई हार्म नहीं करता है, ठीक है। मतलब उस होस्ट के अंदर वो ज़िंदा तो होता है पर उस होस्ट को वो कोई हानि नहीं पहुंचाता है, ठीक है। मतलब कि अगर इन अदर वर्ड्स अगर हम देखें कि मतलब पैरासाइट उस होस्ट के अंदर लाइव तो है, ठीक है, बट उसकी डेवलपमेंट उस होस्ट के अंदर नहीं हो रही है, उस होस्ट को क्या बोलते हैं, पैराटॉनिक होस्ट। और फर्दर आगे जाके हम इस होस्ट को रेजर्वायर होस्ट भी बोलते हैं कि आ, मतलब कि एक रेजर्वायर है वो उसके लिए, उस पैरासाइट के लिए वो होस्ट, ठीक है। वो उसके अंदर रह तो रहा है, ज़िंदा भी है, पर अपनी डेवलपमेंट नहीं कर पा रहा है, ठीक है। Thank you. इसका नेक्स्ट पार्ट हम अगली वीडियो में देखेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें।